हेलो दोस्तों आफ सभी का स्भागत है आप इकी चैनल पे अगर नहीं है तो सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शियर करें दोस्तों चलिए दोस्तों आज अशोकरांदी जी क्या बोलते हैं शुलते हैं साथियों नवस्कार, साथियों पिछले पांच महीनों से चला आ रहा आंदोलन एक उतकर्ष पे पहुँच चुका है, साथियों ये आंदोलन आखरी स्थिती में है, आखरी स्टेज में पहुच चुका है, हो सकता है कि जो 19 फरवरी को प्रदर्शन है, बिहार बोर्ड के सामने सुबह 10 बजे से, उस प्रदर्शन के बाद बिहार बोर्ड फर्स्ट विक या फिर फरवरी के लास्ट विक में ही रिजल प्रकासित करने को मजबूर हो जाए, लेकिन अगर हम आंदोलन को छोड़ देंग तो फिर बोर्ड मरमानी करेगा, वो अपनी नीतिया चलाएगा और अपने तरीके से आगे बढ़ेगा, इसलिए साथियों 19 के आंदोलन में सभी साथी पहुँचें, अगर कोई काम हो, पर्सनल काम हो तो उसको एरजेस्ट करें, आप लोग इस भरोसे बैठे रहते हैं कि प जादा लोग आंदोलन में पहुचेंगे, उतना जादा बेनिफिट होगा, उतना जादा सरकार पे बोर्ड पे दवा पड़ता है, साथियों इसलिए सभी साथी एक दूसरे को इनफॉर्म करें, एक दूसरे को बताएं और 19 फरवरी को सुबह 10 बजे बिहार विद्याले पर बहुत सारे साथी एक दूसरे को फोन करके भी उन्होंने आने के लिए कहा और इसका भी फायदा हुआ, इसलिए साथी जो आपके सरकल में हैं जिनको आप जानते हैं, उनका फोन नंबर हो आपके पास या वाट्सअप नंबर हो तो उनको बताएं कि 19 तारीक के आंदोलन मे जाना बहुत ही जरूरी है, साथियों, 19 तारीक के आंदोलन के बाद बोर्ट एक नए तरीके से फिर से विचार करेगी, जबकि रिजल्ट पिछले साथ फरवरी को ही त्यार कर दिया गया है, बोर्ट रिजल्ट को रखे हुए है, दबा करके, वो रिजल्ट देने का नाम भ नहीं कर रहा है विहार बोर्ट, गलत प्रसनों के बदले अंग के मामले में विहार बोर्ट कह रहा है हमेशा कि हाई कोट इस पर बेन लगा रखा है, तो साथियों हमारी ये भी मांग है, कि गलत प्रसनों के बदले जो क्वालिफाइंग परसेंटेज है, 60, 55 और 50 हर साथ में आप लोग वहां पर पहुँचे और आंदोलन को सफल बनाएं, न्याएक टीटी संकाय आखवान है कि तमाम साथी 19 तारीक को सुबह 10 बजे पिहार बोर्ड ऑफिस के सामने पहुचे, साथियों अब आप मुझे फेस्बुक पे भी अपने साथ जोड सकते हैं, अश 255684, मैं अशोक क्रांती अध्यक्ष नियाएक टीटी संग, धन्यवाद